हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजलि और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बनाने जा रही हूं आटे के लड्डू। आटे के लड्डू गर्मियों में या सर्दियों में कभी भी बना सकते हैं आप, लेकिन इसके अंदर जो हमने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो डाले हैं सर्दियों के लिए। सर्दी से भी आपको बचा के रखेंगे और खाने में काफ़ी टेस्टी होते हैं और बनकर भी जल्दी तैयार होते हैं। तो आइए बनाते हैं फटाफट से आटे के लड्डू। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा घी और घी को हो जाने देंगे मेल्ट, और मेल्ट हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे 100 ग्राम गोंद। गोंद आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप से आसानी से मिल जाएगी इस सीज़न में। आप जैसे ही इसे फ्राई करना शुरू करेंगे तो ये जो कलर दिख रहा है आपको अभी गोल्डन, ये वाइट में कन्वर्ट हो जाएगा और ये गोंद जस्ट डबल साइज़ की हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गोंद तैयार हो गई है लड्डू के लिए। अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे बाहर। फ्रेंड्स, इसे ठंडा करके हमें ग्राइंड करना है। दोबारा उसी कढ़ाई में डालेंगे दो से तीन चम्मच देसी घी और देसी घी के अंदर अभी हम भूनेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो फ्रेंड्स, ये जो ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हैं, काजू, बादाम और चिरौंजी लिया है। आप अपनी मर्ज़ी के कोई भी ड्राई फ्रूट इसके अंदर डाल सकते हैं, जो भी आपको खाना अच्छा लगता है। अब हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे घी के अंदर। और फ्रेंड्स, ये जो हम लड्डू बनाने जा रहे हैं इसमें लगभग आपका एक किलो घी यूज़ हो जाएगा। तो देसी घी घर का निकला हुआ हो या बाज़ार का, अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा। ड्राई फ्रूट्स ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और अब इसमें किशमिश डालेंगे। फ्रेंड्स, किशमिश को फ्राई नहीं करते हैं, पहले भी बता चुकी हूँ। और ये जो गरम है घी, इसके अंदर बस ऐसे ही स्टर फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर चुके हैं। दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट बाद अब हम इसे भी कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। थोड़ा सा घी फिर से हम ऐड कर लेंगे कढ़ाई के अंदर। फ्रेंड्स, अभी ये घी मेल्ट हो चुका है। इसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं 250 ग्राम, 250 ग्राम गोले का बुरादा। फ्रेंड्स, ये जो घिसा हुआ नारियल है उसका बुरादा मिलता है मार्केट में आसानी से, आप किसी भी ग्रोसरी शॉप से ले सकते हैं इसे। इसे भी हम थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे घी में। फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है इसके ऊपर, तो अभी हम इसे भी एक बर्तन में निकाल लेंगे। अभी हमने उसी कढ़ाई में ले लिया है एक किलो आटा। फ्रेंड्स, ये नॉर्मल गेहूं का आटा है जिसकी रोटियां बनती हैं, इसी से हम बना रहे हैं अपने लड्डू। और अभी ये जो आटा है इसको या तो आप गरम घी में डालिएगा या फिर घी ऊपर से भी डाल सकते हैं आप।
फ्रेंड्स, हम यहाँ पर इसको पहले थोड़ा सा भून लेते हैं, जिससे कि हल्का सा इस पर ब्राउन कलर आ जाए। हल्का सा ब्राउन कलर आते ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे घी। घी चाहें तो आप गर्म करके ऐड कर दीजिए थोड़ा सा, या फिर ऐसे भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी गर्म है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसके अंदर लगभग 750 ग्राम घी और लगभग 250 ग्राम घी के अंदर हमने बना लिया था, फ्राई कर लिया था अपने ड्राई फ्रूट्स और जितने भी हमने इंग्रेडिएंट इसके अंदर डाले हैं। तो एक लीटर घी आपका लग जाएगा इसमें। अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। कढ़ाई गर्म है तो घी अपने आप मेल्ट हो जाएगा और इसके बाद ये आटा और अच्छे से भुनना शुरू हो जाएगा और इसमें से खुशबू भी आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो आटा है भुन चुका है ऑलमोस्ट और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। ब्राउन कलर हो चुका है इसका, तो थोड़ा सा और भून लेंगे अभी हम इसे। आटा बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, ये देखिए एकदम ब्राउन कलर हो चुका है, दाना दाना इसका खिल गया है एकदम। अभी हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं ड्राई फ्रूट्स। अभी इसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं गोंद। गोंद को हमने ग्राइंड कर लिया था और ग्राइंड करने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं। कसा हुआ जो नारियल था फ्रेंड्स, अब वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे हम। ध्यान रखें ये मिलाते वक्त गैस का फ्लेम ऑफ है क्योंकि ऑलरेडी हम सारी चीज़ों को भून चुके हैं। तो बस अभी इसे मिक्स कर देंगे और इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा नॉर्मल आने देंगे क्योंकि अभी हमें इसके अंदर बूरा मिलानी है और बूरा को कभी भी गर्म चीज़ों में नहीं मिलाते, अदरवाइज़ वो पानी छोड़ देती है। तो जितना आपका हाथ सह सकता है बिल्कुल नॉर्मल सा गर्म ही चाहिए हमें ये। एक लीटर में से थोड़ा सा बचा हुआ घी और है मेरे पास, तो वो भी अभी इसी टाइम डाल दे रही हूँ मैं, ताकि इसमें अच्छा सा मॉइस्चर आ जाए। मिक्स कर लेंगे इसे एक बार अच्छे से। अभी ये हल्का सा गुनगुना रहा है फ्रेंड्स, तो लगभग 750 ग्राम हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं बूरा। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से इसमें। अपने हाथों को भी यूज़ कर सकते हैं इसे मिक्स करने के लिए फ्रेंड्स, क्योंकि ये ठंडा हो जाएगा तो ठीक से मिक्स भी नहीं होगा और बाइंड करने में प्रॉब्लम होगी, तो हाथों से मिक्स कर लें। बूरा अच्छे से मिल चुकी है सारे मिक्सचर में, तो अभी हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। लड्डू का साइज़ आप अपनी मर्ज़ी से कितना भी रख सकते हैं, जितना आपको खाना पसंद हो। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से एक लड्डू बाइंड कर लिया है हमने और ऐसे ही बनाते चले जाइएगा लड्डू, बहुत इजीली आप बना सकते हैं। दूसरा लड्डू भी आपको बनाकर दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। बस आपको दोनों हाथों के बीच में इस तरीके से प्रेस करना है और लड्डू तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये देखिए काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लगभग ऐसी ऐसी दो प्लेट भर गई हैं, इतने लड्डू बने हैं। साइज़ भी मैंने नॉर्मल रखा है, ना ज़्यादा छोटा रखा है, ना ज़्यादा बड़ा। तो फ्रेंड्स, ये लड्डू अगर आप डेली दूध के साथ भी खाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक हैं। आपकी हेल्थ के लिए तो अच्छे हैं ही हैं, सर्दी से बचाने के लिए भी बहुत काम आएँगे आपके। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की रेसिपी आटे के लड्डू। आप बनाकर ज़रूर खाइएगा। रेसिपी अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को दीजिएगा थम्स अप, चैनल को भी कीजिएगा सब्सक्राइब और ऐसी वीडियो देखने के लिए। अब मैं आप लोगों से मिलती हूँ एक और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.